दोस्तों mysql के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं तीन इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को। एक है लिमिट, दूसरा है ऑफसेट एंड तीसरा है ऑर्डर बाय। और इन तीनों ही कीवर्ड्स का यूज किया जाता है जब हम डेटा को डिफरेंट बिहाफ पर प्रीव्यू करना चाहते हैं, चाहे वो असेंडिंग या डिसेंडिंग के बिहाफ पे हो, या फिर मान लो लेंथ लिमिटेशन के बिहाफ पे हो, या फिर डिफरेंट पैरामीटर्स के बिहाफ पर अप्लाई करना हो। तो इन कीवर्ड्स का यूज उस बिहाफ पर काफी ज्यादा किया जाता है। आज के इस वीडियो में हम विद प्रैक्टिकल समझेंगे कि इन तीनों कीवर्ड्स का यूज आप कैसे कर सकते हैं। तो एक बात तो क्लियर है कि जो वीडियो है ये आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। आपसे बस इतने से रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल एंड इंफॉर्मेटिव लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, और सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि जो आपका XAMPP का कंट्रोल पैनल है उसमें अपाची एंड mysql को आपको स्टार्ट कर लेना है। इसके बाद हम आ जाएंगे mysql workbench में और यहाँ पे हम mysql workbench को स्टार्ट कर लेंगे। अब सबसे पहला काम हमें यहाँ पे करना क्या है कि हमें चाहिए एक डेटा, और नॉर्मली यहाँ पे मैंने एक डेटा बना रखा है जिसके बिहाफ पे हम काफी टाइम से प्रैक्टिस भी कर रहे थे। तो नॉर्मली यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्कीमाज में मेरे पास एक डेटाबेस है जो कि है एम्प्लॉय, और एम्प्लॉय के अंदर मैंने एक टेबल क्रिएट कर रखी है जो कि है सेल्स डेटा के। अब अगर आप इस डेटा पे ध्यान दें जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो, तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमारे पास काफी सारे लोग का डेटा है जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। अब अगर मुझे इस डेटा को फिल्ट्रेशन करना है कि यहाँ पे इतने सारे लोग का डेटा है, मुझे सिर्फ 10 लोग का डेटा देखना है, यानी कि जितने भी लोग का डेटा है यहाँ पे सारा डेटा नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 10 लोग का डेटा चाहिए। तो वो चीज हम कैसे लेके आएंगे? तो देखो सबसे पहली चीज हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पे आते हैं अपने कोड पोर्शन में और यहाँ पे हम लिखते हैं कि select star from employee dot sales data. इसका मतलब क्या है कि सेलेक्ट ऑल डेटा फ्रॉम इस डेटाबेस के इस टेबल से, इसलिए हमें पूरा डेटा यहाँ शो कर रहा है। ध्यान रहे कि यहाँ पे टर्मिनेशन साइन यानी कि सेमीकॉलन नहीं होना चाहिए, नहीं तो आगे का जो हम कोड लिख रहे हैं उसमें एरर हमें मिल सकता है। तो यहाँ पे आते हैं और मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि लिमिट लगाते हैं हम इस पूरे डेटा पे, कि हम लिमिट लगाते हैं कि मुझे सिर्फ और सिर्फ यहाँ 10 लोग का डेटा देखना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा लिमिट एंड मैं लिखता हूँ 10। जैसे मैं लिखता हूँ लिमिट 10 और यहाँ एग्जीक्यूट करता हूँ तो आप देखो कि मुझे 10 लोग का डेटा यहाँ पे दिख रहा है जो कि स्टार्टिंग के 10 लोग हैं। क्योंकि हमारे पास इतना बड़ा डेटा था, लेकिन अब यहाँ पर हमारे पास सिर्फ 10 लोग का डेटा ही शो कर रहा है। अब उस 10 लोग के बिहाफ पे अगर आप डेटा देखो तो यहाँ पे आईडी, नेम, एज, डिपार्टमेंट, सेल्स सारी चीजें हमारे सामने आ रही है। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि मुझे पूरा डेटा नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ 10 लोग का डेटा चाहिए। अब वो जो 10 लोग हैं वो अलग अलग बिहाफ पे हो सकते हैं। अभी जो इसने 10 लोग टारगेट किए वो आईडी नंबर के बिहाफ पे क्या है कि स्टार्टिंग से इसने 10 लोगों को टारगेट किया। मैं बोल रहा हूँ मुझे 10 लोग का डेटा इस बिहाफ पे नहीं चाहिए, मुझे टॉप 10 बंदे चाहिए जिन्होंने सबसे ज्यादा सेल करी है।
मुझे टॉप टेन बंदे चाहिए जिन्होंने सबसे ज्यादा सेल करी है। तो अब यहाँ पे क्या करना है मुझे कि ये जो सेल्स है इस पे मुझे एक फिल्ट्रेशन अप्लाई करना है, इसको ऑर्डर में करना है कि जिसने सबसे ज्यादा सेल करी है उसका नंबर पहले आना चाहिए, फिर जिसने उससे कम सेल की है उसका नंबर सेकंड पे आना चाहिए, और जिसने उससे भी कम सेल की है उसका नंबर थर्ड पे आना चाहिए। तो मुझे इसमें ऑर्डरिंग अप्लाई करनी है। तो ऑर्डरिंग अप्लाई करने के लिए हम क्या करेंगे, हम लिमिट को करेंगे नीचे, ऊपर आएंगे और यहाँ एक कीवर्ड यूज करेंगे जो कि है ऑर्डर, एंड मैं लिखता हूँ बाय। ऑर्डर बाय किसके थ्रू मैं करना चाह रहा हूँ, कौन से कॉलम के थ्रू मैं करना चाह रहा हूँ, सेल्स कॉलम के थ्रू। तो हमने यहाँ लिखा सेल्स, इसको हम कट करते हैं और मैं यहाँ एग्जीक्यूट पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ एग्जीक्यूट पे क्लिक करूंगा आप देखोगे यहाँ पे सेल्स लिख के आ रहा है नल, और फिर सबसे कम सेल्स आ रही है, और फिर उसके बाद यहाँ पे मेरे पास और भी सेल्स आ रही है। अब यहाँ पे होता क्या है कि जब आप सबसे पहले ऑर्डर बाय लगाते हो किसी भी कॉलम पे, तो वो डेटा को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है असेंडिंग में, यानी पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है कि जो मेरी सेल्स है मुझे चाहिए डिसेंडिंग में, यानी कि सबसे ज्यादा जो सेल हुई है यानी सबसे बड़ी वैल्यू आनी चाहिए पहले, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऑर्डर बाय सेल्स के आगे हम लिख देंगे DESC। डिसेंडिंग को शॉर्ट में हम यहाँ क्या मेंशन कर रहे हैं, DESC से। तो DESC का मतलब क्या हो गया, डिसेंडिंग। अब अगर मैं डिसेंडिंग लिखूं और एग्जीक्यूट करूं तो आप देखोगे जो सबसे टॉप सेल है जो कि निखिल और दीक्षा ने करी है नौ नौ हजार रुपए की, वो टॉप में आ रही है। उसके बाद राधा और नितिन ने करी है आठ हजार आठ सौ, वो आ रहा है, फिर आठ हजार, फिर पैंसठ सौ, इस तरह से आ रहा है। इसी की जगह अगर मैं डिसेंडिंग को कट कर दूं और ये मैं यहाँ पे लिख दूं ASC जिसका मतलब है असेंडिंग, तो यहाँ पे उस तरीके से डेटा आ जाएगा, पहले सबसे कम, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा। इसी की जगह अगर आप ऑर्डरिंग किसी और चीज के बिहाफ पे करना चाह रहे हो, मान लो एज के बिहाफ पे करना चाह रहे हो, तो हम इसको कट करेंगे और मैं बोल रहा हूँ कि जो डेटा हमारा ऑर्डर में आ रहा है वो आना चाहिए किसके बिहाफ पे, एज के बिहाफ पे। हम एग्जीक्यूट करेंगे और यहाँ पे देखो एज के बिहाफ पे सबसे पहले कम एज, जिसकी कोई एज नहीं दी है वो आ गया, फिर उसके बाद वाली एज 18, 19, 19, 20, 22, 23, इस तरह से ऑर्डरिंग में आ गया। अगर इसी के आगे मैं लिख दूं डिसेंडिंग, तो जो हमारी कंपनी में सबसे ज्यादा जिसकी एज होगी वो पहले आएगा और उससे कम एज के उसके बाद। हम यहाँ एग्जीक्यूट करेंगे तो आप देखेंगे कि जिनकी एज सबसे ज्यादा है 55 साल, 48 साल, 36 साल, उसके भी पे डेटा यहाँ ऑर्डर में आ गया। सो आई होप कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो पा रहा होगा कि ऑर्डर बाय की मदद से आप डेटा को असेंडिंग एंड डिसेंडिंग में यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते हैं या फिर फिल्टरेशन अप्लाई कर सकते हैं। लिमिट का यूज आप समझ गए। जैसे मान लो कि मुझे यहाँ पे 10 लोग का डेटा दिख रहा है, मुझे सिर्फ टॉप 3 का डेटा चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिमिट लिखूंगा और यहाँ पे लिख दूंगा 3, तो यहाँ पे सिर्फ मुझे 3 लोग का ही डेटा शो करेगा। आप देखोगे 1 2 3, और मैं यहाँ पे अगर लिख दूं कि जो सेल्स है उसके बिहाफ पे ऑर्डर होना चाहिए। और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिसेंडिंग, और हमने किया एग्जीक्यूट, तो आप यहाँ देखोगे कि यहाँ पे 9000, 9000 और 8800 इस तरह से हमारे सामने डेटा आ रहा है। सो आई होप कि ऑर्डर बाय वाला कीवर्ड आपको क्लियर हो गया होगा, लिमिट का भी जो यूज है वो भी आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पे लिमिट में एक और टर्म होता है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे ये जो ऑर्डर बाय है इसको हम हटा देते हैं थोड़ा समझने के लिए, और मैं यहाँ पे लिमिट लिख देता हूँ 10। मैंने किया एग्जीक्यूट, तो मेरे पास 10 लोग का डेटा आ रहा है। अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को 10 लोग का तो डेटा चाहिए, लेकिन मुझे आईडी नंबर 105 के बाद वाले लोग का डेटा चाहिए। मतलब 105 तक का डेटा मैं क्रॉस चेक कर चुका हूं, उसके आगे के जो 10 लोग हैं वहां का डेटा चाहिए। मतलब ये जो लुकअप कर रहा है डेटा को, ये कहां से करना चाहिए, 106 से। तो यहां पे हम क्या करेंगे कि लिमिट में हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले 5। 5 का मतलब क्या है, ऑफसेट, यानी कि यहां तक का डेटा ये छोड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे लिमिट अप्लाई करेगा। तो जब मैं यहाँ पे 5 मेंशन करता हूँ और मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो आप देखोगे 105 तक का डेटा यहाँ नहीं है, अभी भी 10 लोग का डेटा है यहाँ पे। लेकिन इसने क्या किया कि 105 यानी कि जो 5 लोग का डेटा था उसको ऑफसेट कर दिया और उसके बाद ये 10 लोग का डेटा लेके आया है उसके आगे का, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। सो आई होप कि जो तीनों कीवर्ड है आपको क्लियर हुए होंगे। पहला हमने यहाँ पे देखा लिमिट, जिसके बिहाफ पे अगर आपके पास एक लार्ज नंबर ऑफ डेटा है और उसमें आपको सिर्फ कुछ पार्ट ऑफ डेटा चाहिए तो आप लिमिट कीवर्ड का यूज कर सकते हैं। दूसरा हमने देखा ऑर्डर बाय, जिसकी मदद से आप कॉलम्स के बिहाफ पे डेटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसके बिहाफ पे अगर आपको टॉप सेल्स चाहिए या फिर किसी और बिहाफ पे आप फिल्ट्रेशन करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। एंड तीसरा टर्म हमने देखा है ऑफसेट, जिसकी मदद से हम लिमिटेशन का लेवल अप कर देते हैं, जहां पे आपने देखा कि अभी भी हमें 10 लोग का डेटा मिल रहा है लेकिन एक कंडीशनल बिहाफ पर, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। आई होप कि दोस्तों ये तीनों कीवर्ड्स आपको क्लियर हुए होंगे और इनका जो यूज है वो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.